सुभाष, मुझे एक बात बताओ, एक बात, जो बात यहां पर मनोज सर ने भी उठाई, अब सवाल यह है कि कुर्बानी देगा कौन? कुर्बानी देगा कौन? कौन देगा कुर्बानी?
बिल्कुल, कुर्बानी की अगर बात की जाए तो बीजेपी की जो रणनीति है उसके हिसाब से कुर्बानी शायद उनकी पार्टी का विधायक ना देकर कांग्रेस का कोई विधायक कुर्बानी जरूर दे सकता है, जिस तरीके की रणनीति अभी बीजेपी के अंदर बन रही है।
नोट कर लो जोशी जी।
और
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जिस तरीके से ये कहा जा सकता है कि एक ऐसा साथी जो सीएम का नाम है उसके पीछे जो नाम लगता है वैसे ही नाम कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष की पद मांग रहे हैं और उसी गांव उसी क्षेत्र के वो होने वाले हैं, तो उनकी कुर्बानी जरूर बीजेपी लेने की तैयारी कर रही है और वो नाम है हरीश धामी। यानी कि हरीश धामी एक ऐसा नाम है जो शायद मुख्यमंत्री के लिए अपनी कुर्सी छोड़ देंगे।
हरीश धामी यानी किरण मंडल पार्ट 2।
इस तरीके की बातें अभी सामने आ रही है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि बीजेपी संगठन और बीजेपी के तमाम बड़े नेता,
ना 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 ना, ये ना मैं ना ना मनोज सर ये क्या बोल रहे हैं सुभाष? ना ये हरीश रावत के खासम खास हरीश धामी का नाम ले रहे हैं। सुभाष मेरे सहयोगी है, लेकिन मैं टोक दिया देखिए आपके सामने। मनोज सर करेक्ट करिएगा जरा, सुभाष क्या बोल रहे हैं?
मैं सुभाष की बात से इत्तेफाक रखता हूं, क्योंकि ये जो राजनीति है ना, ये इसको समझ पाना बहुत कठिन काम है।
हाँ,
हरीश धामी के क्षेत्र में भी अपने पुष्कर सिंह धामी चुनाव लड़ने नहीं गए वो, और हरीश रावत के क्षेत्र में भी चुनाव लड़ने नहीं गए। ये गठबंधन आखिर क्या है, अंदर क्या गुत्थी चल रही है? और अचानक एकाएक अगर हरीश धामी ये बोलते हैं कि मैं नेता प्रतिपक्ष बनूंगा, जबकि उनको पता है कि बनाए नहीं जाएंगे, ये भी कहीं ना कहीं इस बात को इंगित करता है कि वो विद्रोह कर सकते हैं कांग्रेस में जाके।
हाँ
और हो ना हो जी,
ना मुझे मनोज सर आप इतनी बड़ी बात और ब्रेकिंग दे रहे हैं। सुभाष, मुझे सुभाष एक बात बताओ ना, तो हरीश रावत के बेहद खासम खास है, शिष्य है उनके हरीश धामी।
ये तो क्या हरीश रावत जी का ही प्लान हो सकता है,
बिल्कुल, ये तो किशोर उपाध्याय भी एक समय में हरीश रावत के खासम खास हुआ करते थे, शिष्य के तौर पे देखे जाते थे।
वो हरवान कहलाते थे।
हाँ
लेकिन ये देखा जा सकता है कि 2022 में वो बीजेपी के टिकट से चुनाव लड़े और विधानसभा पहुंच गए। ऐसे ही हरीश धामी यदि नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाए जाते, उनकी मांगे पूरी नहीं होती हैं, तो ये माना जा सकता है कि बीजेपी जरूर उनकी मांगे पूरी कर सकती है और उसके लिए बीजेपी पूरी तरीके से तैयार भी नजर आ रही है। लेकिन कुल मिलाकर प्रेशर की राजनीति कांग्रेस के भीतर शुरू हो चुकी है और हरीश धामी भी।
ओके मनोज सर कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर सुनीता जी आपके पास आ रहा हूं यही सवाल लेकर। मनोज सर क्या कहना चाह रहे हैं?
तिलक जी, इससे पहले हरीश धामी से पहले भी एक चेहरा था और वो है बद्रीनाथ क्षेत्र से अपने राजेंद्र भंडारी जी।
भंडारी जी,
उन्होंने इच्छा जाहिर की है कि अगर मुझे राज्यसभा भेज दिया जाए तो वो भी ये धामी जी के लिए सीट छोड़ने को तैयार है।
ओके।
अपने बिशन सिंह चुफाल जी का भी कहना है कि अब उनकी जो राजनीति की अंतिम पारी समझिएगा, वो खुद राज्यसभा जाने को तैयार है। तो तीन तीन जगह से तीन तीन चेहरे, दो कांग्रेस के और एक भाजपा का चेहरा है जो यकीनन इस बात पे भी बात पे है कि जी
नहीं, भंडारी जी तो पहले भी कंफर्ट है ना, वो तो हिसाब किताब खिलाड़ी हैं, वो तो सियासत के खिलाड़ी भी हैं, वहां भी पहले भी खंडूरी सरकार में भी कैबिनेट मंत्री रहे।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, खंडूड़ी सरकार तो कांग्रेस में रहे राजेंद्र भंडारी, और अब भी राजेंद्र
नहीं नहीं सर, खंडूरी सरकार में कैबिनेट खेल मंत्री थे जहां तक मुझे याद है, खंडूरी सरकार में सर वो निर्दलीय थे सर, निर्दलीय थे और समर्थन उन्होंने दिया था खंडूरी सरकार को,
खंडूड़ी सरकार में वो मुझे नहीं लगता कि खंडूड़ी सरकार में रहे। हाँ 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल,
खंडूरी सरकार में भी राजेंद्र भंडारी मंत्री हुआ करते थे, निर्दलीय
मंत्री हुआ
लेकिन
प्रत्याशी बनकर वो
खेल मंत्रालय का,
निर्दलीय थे,
विधानसभा से जीत कर आए थे और
हाँ
बिल्कुल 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 निर्दलीय रहे,
मंत्री पद उनको मिला था।
मंत्री पद, तो ये खेल खेल सकते हैं वो।
बिल्कुल निर्दलीय, लेकिन भाजपा में नहीं थे।
सुनीता मैडम, कुर्बानी देगा कौन? मैंने पूछा, सुभाष देखो कितनी बड़ी ब्रेकिंग दे रहे हैं, कह रहे हैं कि हरीश धामी भी तैयार हैं और रडार पर जो है भंडारी जी भी हैं। अब किरण मंडल पार्ट 2 हो सकता है। वैसे शुरुआत आप ही ने की थी सौभाग्य से, कुछ और इतिहास के पन्ने पलट दूं। जब खंडूरी जी को सीट चाहिए थी तो सीट किसने खाली की थी? टीपीएस रावत जी ने। याद आया मैडम कुछ? टीपीएस रावत जी ने। ये सौभाग्य से शुरुआत आप ही ने की थी, आज फिर आप ही को सौभाग्य मिल रहा है।
देखिए ऐसा है चावला जी, ये तो अभी बहुत दूर की बातें हैं कि राज्यसभा सांसद तक के तो अभी जून जुलाई में होगा जो भी होगा, लेकिन अभी आपको बताना चाहें कि बहुत सारे लोग हमारे जो नवनिर्वाचित हैं उनमें से कुमाऊं क्षेत्र हो, गढ़वाल हो, बहुत लोगों ने अपना सीट ऑफर किया है धामी जी के लिए, क्योंकि धामी जी को सभी पसंद करते हैं कि वो मुख्यमंत्री के चेहरे के साथ साथ में पूरे प्रदेश का नेतृत्व करें। तो यहाँ पे अगर कांग्रेस पार्टी में भी अगर ऐसे दिग्गज हैं, हम उनका स्वागत करते हैं, लेकिन मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, ये बहुत ही अलग बात हो जाएगी।
स्वागत करते हैं। अब मैं आपको बताऊं, मैं बता देता हूं आपको, आपकी पार्टी की रीति नीति बता देता हूं।
यहाँ पे हमारे चलिए जो।
ये दूर की बात नहीं है मैडम, दूर की बात नहीं है। जब बलोनी जी के साथ धामी जी मुलाकात करने गए थे अमित शाह जी के पास, तब वो इस फॉर्मूले को लेकर गए थे, जो अंदर की खबर है कि ये सीट पर ये लोग मेरे लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, इस सीट पर इतना मार्जिन, इस सीट पर इतना मार्जिन, इतनी जाति समीकरण, और यहां से हम सीट निकाल लेंगे, ये लोगों के नाम है। बीजेपी 5 साल आगे की सोच कर चलती है।